Hello Friends Mai Deepak आप सबको Electrical Duniya चैनल पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग Decanter को देखने वाले हैं कि Decanter कैसे काम करता है। एक्चुअली मैं मैं बहुत सारा वीडियो बनाया हूं और जिसमें Decanter के बारे में आपको बताया भी हूं। ये जो Decanter है फ्लोट टाइप का Decanter इसको बोलते हैं और ये कैसे काम करता है आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। इसके जो भी वीडियो मैं बनाया हूँ वो ऊपर से दिखाया, ऊपर से सारा प्रोसेस भी बताया हूँ कि कैसे ये काम करता है। बट आपको आज के दिन में, आज के वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल से पार्ट्स बाई पार्ट्स बनाने वाला हूं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल पे नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा और कोई भी डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये जो देख रहे हैं आप, ये Decanter है, ये फ्लोट टाइप का Decanter है और इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। जैसे कि ये पूरा पार्ट्स आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे देख रहे हैं कि hose pipe भी लग रहा है। ये कैसे लगता है ये भी मैं बताऊंगा। ये जो है बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है लगाना, तो लास्ट तक बने रहिए, सब कुछ आपको वन बाई वन आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो जो ये हमारा Decanter है ये एस बी आर पे लगा रहता है, स्टैंड पे खड़ा रहता है। जो आप देखे होंगे जहाँ पे भी ये Decanter, ये स्टैंड आपको नहीं दिखता है क्योंकि ये पानी के अंदर हमेशा ही रहता है। ये इसका लोअर पॉइंट है, यहाँ से नीचे ये नहीं जा सकता, ये स्टैंड पे रहता है और बाकी इसके ऊपर जितना भी पानी होगा ये फ्लोटिंग करते रहेगा। और ये फ्लोटिंग किस बेस पे करता है, यहाँ पे इसके अंदर एक यहाँ पे टैंक रहता है, जो सिलेंडर रहता है, ये इसी के द्वारा इसमें जो गैस रहता है उसके थ्रू ही ये फ्लोटिंग करते रहता है, ठीक है। और इसको हम लोग देखेंगे कि डिकेंडिंग भी कैसे करता है और सारा चीज़ें भी बताने वाला हूँ। जैसे आप देखेंगे ये स्टैंड यहाँ पे लगा है चार, और इसका साइज जो है बहुत बड़ा है और इससे छोटा भी साइज आता है जिसमें क्या होता है कि सिंगल आर्म रहता है, ठीक है। जिसे ये देख रहे हैं ये सिर्फ स्टेट का आर्म भी रहता है, पर इसमें क्या है कि आर्म जो है थ्री आर्म है। जैसे आप देखेंगे एक यहाँ पे है, दो और तीन आर्म है इसका, इस Decanter का। और यहाँ पे जो है ये इसका ब्रांच है और इसके पास जो ये है ये पोर्शन, इसको बोलते हैं नेक, ठीक है, नेक आपको बोल सकते हैं इसको। और यही मूवमेंट करता है इसमें। और hose pipe जो रहता है वो मूवमेंट के थ्रू नहीं रहता है, वो बहुत कम मूवमेंट उसमें रहता है। बाकी जो होता है नेक में इसमें पूरा मूवमेंट रहता है और उसी के थ्रू ये जो Decanter में पानी जब भी पानी में रहता है और एस बी आर में पानी फुल होता है, उस समय क्या करता है कि ये जो ये Decanter है धीरे धीरे ऊपर उठते रहता है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं इसके अंदर पहले पार्ट्स का होता है। और इसी में आपको मैंने एक और चीज़ बताया था कि एयर कंप्रेसर का लाइन रहता है, जो यहाँ पे एयर कंप्रेसर का ये लाइन रहता है। जैसे वहाँ पे आप देखेंगे वहाँ पे कनेक्ट हो जाता है लाइन और ये यहाँ से पूरा इसके अंदर पूरा रहता है। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे पूरा दूर से तो ये सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी सबसे पहले हम लोग गैस सिलेंडर का इसमें बात करते हैं कि जो सिलेंडर रहता है जिस पे फ्लोटिंग करता है ये कैसे रहता है, क्या काम करता है। देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कि जो भी सिलेंडर होगा यहाँ पे एक दिया रहता है, नट बोल्टिंग किया रहता है, इसके थ्रू इसको फिट किया जाता है। देखिए ये कभी कभी आप अगर इसको खोल देंगे तो इसमें एयर ज़्यादा बनेगा नहीं, और बनेगा नहीं तो ये डूब जाएगा। जो ये Decanter है एक लोअर पॉइंट पे आके रुक जाएगा, उससे ऊपर उठेगा ही नहीं। तो इसलिए आपको कभी भी जब भी ध्यान देंगे इंस्टॉलेशन इसका कर रहे हैं, इरेक्शन कमीशनिंग कर रहे हैं इसका, तो इस चीज़ों का आप ध्यान दें कि ये जो पैकिंग है वो हमेशा बहुत बराबर रहना चाहिए, क्योंकि आप देखेंगे कि जो ये पैकिंग है यहीं पे पैकिंग है, सिलेंडर के अंदर ही पैकिंग है। सिर्फ देख रहे हैं कि यहाँ से पार्ट्स अलग अलग हो गया है, बाकी आप आगे भी चलेंगे और देखेंगे तो आपको अलग अलग पार्ट्स में दिखेगा सारे चीज़ों में। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं कि ये मिडिल पार्ट्स है तो मिडिल पार्ट्स में भी देखने को मिल रहा है, यानी कि ये सभी चीज़ों में है। और इसकी साइज बहुत बड़ा है ये, इसीलिए पार्ट्स बाई पार्ट्स आता है। जैसे आप देखे होंगे मेरे रेगुलर वीडियो जिसमें जब मटेरियल्स आया था मैं आपको बताया था कि ये अलग अलग पार्ट्स में है और इसको हाइड्रा के थ्रू इसको अंदर किए थे तो वो भी देखे थे। ठीक है, ये जो फ्रंट का सिलेंडर है वो हम लोग देख लिए। फ्रंट का सिलेंडर के अलावा आपको आप देखेंगे कि ऊपर भी सिलेंडर में यहाँ पे बोल्टिंग किया गया है, पैकिंग किया गया है। अब इसके जो भी पार्ट्स है, जैसे हम लोग देखते हैं कि ये डिकेंटिंग कराता है, अब इसमें जो पानी है, ट्रीटेड वाटर रहता है, वो बाहर कैसे जाता है। तो बाहर में तो जो लगा रहता है डिकेंटिंग कराने के लिए एक वाल लगा रहता है, अगर वो ओपन होगा, यहाँ के बाहर रहता है, जस्ट बाहर ही आउटलेट वाल कहते हैं, वो ओपन होगा तभी इसके अंदर से वाटर बाहर जाएगा। पर इसके अंदर वाटर जाएगा कहाँ से, ये चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं कि जैसे में आप देखेंगे जो ये पार्ट्स है यहाँ पे इस साइड में फर्स्ट, यहाँ पे लास्ट में तो वो था सिलेंडर, और यहाँ पे जो पार्ट्स था उसके अंदर में कुछ इस टाइप का होल दिया रहता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे तो ये पूरा होल आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर पूरा देखेंगे जितना भी है सभी जगहों पे आपको ऐसे होल देखने को मिल जाएगा। और यहाँ से जो भी है चीज़ें वो सब कुछ आपको पानी जो भी ट्रीटेड होता है वो यहीं से जाता है। ठीक है, तो ये वाटर जो भी जाता है कहाँ से जाता है, ये नीचे से जाता है। ये पार्ट्स आप देख रही है, तो उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया होगा। और एक चीज़ और है कि यहाँ पे आप देखेंगे इसमें कुछ कचरा है। अभी फ़िलहाल में मान लेते हैं ये कचरा है, तो ये कचरा जो है इसको फ्लशिंग कराने के लिए, अब एयर बनाने के लिए, अब क्या होता है कि मान लीजिए जब भी ये डिकेंटिंग कराएगा और हमारा जो ट्रीटेड वाटर रहता है उस समय जब ट्रीटेड होगा, ट्रीटेड का प्रोसेस चालू रहेगा, उस समय क्या होता है, एरिएशन होता है। तो एरिएशन जो होगा उस एरिएशन में जो सलज रहेगा वो भी सलज यहाँ पे जा सकता है आराम से, यहाँ पे सलज इंटर कर जाएगा। और इंटर करने के टाइम में क्या होता है कि सलज भी डिकेंटिंग होने लगेगा, मतलब क्वालिटी कुछ टाइम के लिए, मतलब यहाँ पे इतने बड़ा जो डिकेंडर इसमें पाँच दस मिनट तक सलज के साथ में डिकेंटिंग होगा, तो उसको ना हो, डिकेंटिंग के साथ में सलज ना आए, उसके लिए जो एयर कंप्रेसर है मेन उसका काम होता है कि यहाँ पे एयर बना के रखेगा। जब एयर एयर पूरा इस टैंक में बना के रखेगा तो उस समय जो भी वाटर होगा वो नहीं जाएगा इस टैंक के अंदर, इस जो ये पाइप है उसके अंदर ये सलज जो है, सलज वाला पानी है वो अंदर नहीं जाएगा।
तो इसी के लिए ये जो एयर कंप्रेसर का लाइन रहता है इसीलिए रहता है। कई लोग बोलते हैं इसको फ्लशिंग के लिए किया जाता है, फ्लशिंग के लिए रहता है। तो मैं भी कई बार आपको वीडियो में समझाता हूँ कि ये फ्लशिंग के लिए रहता है, पर ये काम दोनों ही करता है। जब इसको फ्लशिंग करते हैं इस एयर कंप्रेसर के लाइन से, उस समय हम लोग एक बार डिकेंटिंग से पहले करते हैं और डिकेंटिंग के बाद करते हैं, ताकि जो भी अंदर का चीज़ें हैं अंदर रहे, बाहर का चीज़ें जो है वो बाहर रहे। उस समय जब हम डिकेंटिंग कर रहे हैं उस समय पूरा एयर बना लेगा। एक बार अगर पानी इधर से इंटर करने लगेगा ट्रीटेड वाटर, तो फ्रेश वाटर ही बाहर निकलेगा। तो इसका प्रोसेस यही था जो अभी मैं आपको एक्सप्लेन किया। इसके अलावा अगर कोई और भी डाउट आपको होता है तो आप कमेंट करके कमेंट कर करके पूछ सकते हैं मुझसे। और यहाँ पे जो देख रहे हैं फ्लेक्सिबल hose pipe जो है, इस hose pipe को लगाने में बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है। जैसे इस ये हार्डनेस इसका बहुत ज़्यादा होता है, बहुत हार्ड होने की वजह से ये इजीली लगता नहीं है, जिसको वजह से आप देखेंगे ऊपर नीचे इसको पूरा अच्छे से बांधा गया है। और इसको बांधने के फिटिंग करने के लिए मतलब जैसे भी हो पॉसिबल हो उसको कर सकते हैं। मैं ईजी तरीका भी आपको बताऊंगा, उसके लिए मेरे चैनल पे आपको बने रहना पड़ेगा। नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा। और ये दोनों फिटर लोग हैं जिसका दिमाग लगाया जा रहा है, यहाँ पे वेल्डर डिगर सभी लोग हैं जो अपना अपना दिमाग लगा के इसको फिटिंग कर रहे हैं। तो इजी से इजी तरीका मैं आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।